Rashan card धारकों के लिए ज़रूरी खबर है। केंद्र सरकार की ओर से rashan Card रखने वालों को कई तरह की सुविधाएं दी जाती हैं। फिलहाल दिल्ली सरकार ने rashan Card के नियमों में बड़ा बदलाव किया है। नियमों में हुए बदलाव के बाद आप बिना दुकान पर जाए ही राशन ले सकते हैं। बता दें, दिल्ली सरकार ने ऐलान किया है कि जो भी लोग फ्री राशन की सुविधा लेते हैं और वह दुकान पर जाकर राशन नहीं ले पा रहे हैं तो अब उनको घर बैठे राशन मिल जाएगा। आपको बता दें, नियमों में किए गए बदलाव के बाद आप अगर राशन लेने नहीं जा पा रहे हैं तो आप अपनी जगह किसी दूसरे व्यक्ति को राशन की दुकान पर भेजकर राशन मंगवा सकते हैं। आपको बता दें क्या हुआ है नियमों में बदलाव। दिल्ली सरकार ने कहा है कि जो भी लोग मेडिकल कारणों की वजह से या फिर किसी अन्य परेशानी की वजह से राशन लेने नहीं जा पा रहे हैं, वह अपने बिहाफ पर किसी दूसरे व्यक्ति को इस काम के लिए नॉमिनेट कर सकते हैं या फिर भेज सकते हैं। आपको बता दें, इस समय राशन लेने के लिए कार्ड धारक को बायोमेट्रिक पर फिंगरप्रिंट देने होते हैं, जिसकी वजह से आपकी जगह कोई और राशन नहीं ले सकता है। लेकिन सरकार की ओर से जारी किए गए नए नियमों के मुताबिक आप अपनी जगह पर किसी दूसरे व्यक्ति को भेजकर भी राशन मंगवा सकते हैं। आइए जानिए किन किन लोगों को मिलेगा फ़ायदा। बता दें, इस नियम का फ़ायदा उन लोगों को मिलेगा जो पैंसठ साल से अधिक उम्र के हैं या फिर 16 साल से कम उम्र वाले हैं। उपभोक्ता भी इसका फ़ायदा ले सकते हैं क्योंकि उनका फिंगरप्रिंट नहीं होता है। इसके अलावा दिव्यांग सदस्यों को भी इसका फ़ायदा मिल जाएगा। आइए बताते हैं कैसे कोई ले सकता है आपके बिहाफ पर राशन। इसके लिए rashan Card धारक को एक नॉमिनेशन फॉर्म फिल करना होगा। इस फॉर्म के साथ नॉमिनी के डॉक्यूमेंट्स भी जमा करने होंगे। इसके बाद जिस भी व्यक्ति को नॉमिनी बनाया गया है वह आपकी जगह जाकर दुकान पर राशन खरीद सकते हैं। Asal news bureau report.